जल्दी बैठी जल्दी बैठी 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 आप वो तुझे ढूंड़ते हुए यहां जरूर आएगा गाँ छोड़कर जाने के लिए उसने मुझे मजबूर किया था मेरी तब से संकी हुई है जब उसने मेरे काल पर तमाचा मारा था उसने मेरा घर तबाह कर दिया लोगों के सामने मेरी बेवज़ती की उसे जिन्दा मही छोड़ूंगा मैं खत्मकर दालूंगा मैं उसकमीने को प्लूंगा झाल झाल हम पर हमला कर दें भाई वैसे भावी हमें बहुत अच्छी लगी लेकिन मैं तो कहूंगा वो लड़की आपके लिए ठीक नहीं है जिन्दगी भर थोड़े ना रखना है यार है है क्योंत त्ब्रकेश कोगाominaं क spéति है क्योंच्या क्या ये लो, तुम पे लो, बेटा, शुक्रिया, ये ग्लास भी बय्या को ही दे दो ना, बेटा तुम भय्या की फिक्र छोड़ो और अपना ग्लास पक्लू लगता है कहीं पर कोई बड़ा हादसा हुआ है, ये आगे ना बड़े इसी की उमीद है, इन सब बातों की फिक्र करने के लिए आपके बेटा गया है आप किस गाउं के हैं? करनूलू, यहाँ आनी की बज़े, क्या? सर, यह लोग मेरे घर लड़की दीखने के लिए रूको, यह पंचायत क्यों बुलाई गई है और हम से इतनी तहकीकात क्यों हो रही है? मुझे किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना है मेरे गाउं में मेरी हैसियत क्या है, जानते हो मेरे पार्टी के सारे MLA मुझे सर आंखों पर बिठाते हैं चार बार मैं MP के एलेक्शन भी जीच चुका हूँ दो बार मैं Cabinet Minister भी रह चुका हूँ मैं किसी से कम नहीं हूँ, राजनीती में हो या दादागिरी में और ये कौन है जानते हो? सिर्फ मेरे घर का ही नहीं, इस पूरे स्टेट का जांबाज लीडर है आप कहे रहे हैं ये जांबाज लीडर है, फिर भी जनता की दुखदर्द को समस्ता नहीं खैर, जो होना था सो हो गया, जो घायल हुए है उन्हें इलाज का पैसा दीजिए इस एक्सिडेंट से हमारे गाउं की लोग नाराज हो गये हैं, माफी मांग कर आप जा सकते हैं क्या? मेरा नाम सुनतर ही अच्चा चोकी पतलून गीली हो जाती है, लड़की देखने आया हूं इसलिए ये सब सेहन कर रहा हूं और चुपचाप खड़ा हूं कह रहे हो की इन दो कॉड़ी के इंसानों से मैं माफी मंगूं आप आप अप कि अधिर प्रेंट आप अधिश्ट मेरा नमस्ते यह कॉलेज एक खास अमक्सद से बनाया गया है हमें ख्याल रखना है कि बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा दें इस बार के रिजल्ट में और इंप्रूव्मेंट होनी चाहिए इसके लिए जो ज़रूरी हो वो कीजिए ठेक है मैं माँ आओ बेटा नमस्ते अच्छा मुचा दिया तुझे सारा काउं चानता है अब मुझे भी चान जाए मालिक आपका इंतजार कर रहे है आपके बेल हो गई है आपके लिए आपके लो cut मालिक, स devenव stereotype मालिक का अच्चाओ की नम जाए आपके बेल हो और है बाई बाई किस ने किया रानी और उसके बेटे को हम लोगों ने किटनैप किया और तेरे ही लोगों के सामने मेरे लड़के के पैरों में गिर कर तेरा पती माफी मांगेगा तो ही मैं तुझे यहां से जाने दूँगा हमारी परिजदी करता है वो अब तो देखती जा उसकी किसमत मैं कैसे बदलता हूँ किसमत बदलने के लिए क्या भगवान प्रम्हा है आप इस काउं के बड़े हैं तो वो उस काउं के बड़े हैं मेरे पती की एक कमजोरी है, जो उनके परिवार परवार करते हैं, वो उनका नाम और निशान मिटा देते हैं इंसान ये बात क्यों नहीं समझता, कि इंसा से जंग नहीं जिती जाती जो इंसान आंसों से पिखलता है, वो तलवार से नहीं डरता शेर के सामने गीदरों की कभी अवकात ना थी और ना कभी होगी वो हमेशा जंगल का राजा रहता है तुमसे वो नहीं डरेगा नामों के लिए एक छोटा सा लड़का हम सब पर बिजली बनके तूट पड़ा भाई वो देखते ही देखते सब की लाश भिशाकर चला गया छोटे मलिक शायद आपके पिता जी इस दुनिया में नहीं रहे गर्दन कट गई, जिन्दा रहेंगे क्या? आतरियां कट गई, जिन्दा रहेंगे क्या? भाई, अब यहां रहना मुझकिल हो गया है जान प्यारी है तो यहांसे भागना पड़ेगा इस गाउं में वो दुबारा जरूर आएँगे मैं किसका बेटा हूँ ये मैं उन्हें बताऊंगा ये मत भूलो कि ये गाउं हमारा है हम उनका इंतजार करेंगे क्या है क्या है ये बेटा हम किस दिशा में जा रहे हैं आवाम की फिक्र है पर तुम्हें परिवार की फिक्र नहीं तुम्हारे दादा तुम्हारे पिता तुम्हारे भाईया और आज तुम्हारी पत्नी कितनी लाशों का बोज उठाएगा ये घर तुम्हारा अपना बेटा, तुम्हारा अपना खोन भी आज, आपना खोन की होली खेल कर आया है जब ने इस घर में ब्याह कर आई थी तो कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा दिन देखना पड़ेगा अब तुम, अपने बेटे को देखो, इतनी छोटी उमर में तुम्हारे रास्ते पर चलकर लाशे बिछा दी इसने एक सवाल खाये जा रहा है मुझे, क्या हम इसे सही भुविश्य दे रहे हैं, भगवान के लिए इसे मौत के तांडव से दूर भेज दो मा जी, ये लड़का अज आपके सामने एक सवाल है, लेकिन मुझे इनसाफ का देवता लग रहा है हर मुसीबत का सामना करने वाला एक शेर इस घर में पैदा हुआ है अभी तक इस घर में लीडर पैदा हुए है, रूलर पैदा हुए है लेकिन फर्स टाइम, इतिहास को रचने वाला पैदा हुआ है और वो है ये लेज़ेंट इसमें जो राह चुनी है, ये उसी राह पे चलेगा जितेंदर अपने साथ की हुई बेज़दी की आग में चल रहा था वक्त गुजरने के साथ बदले की आग भड़ती गए विशाखा पत्नम की सडकों पर खून की होली का खेल शुरू हो गया मेरी बात सुनिए आपका जमाई हदें पार कर रहा है कोई नियम नहीं मान रहा, हम ये बरदाश्ट नहीं करेंगे समझा दीजे उसे मुझे लगता है उस दिन आपसे घलती हो गई जेतेंडर ने अपने ससुर जी को हमेशा के लिए खामोश कर दिया ये पता चलते ही राजा जी को अपने परिवार वालों की चिंता सताने लगी और उन्होंने सभी लोगों को लंडन भेज़ दिया चारों तरफ राजा के एकसिडन्ट की अफाह पहल गई लेकिन हकिकत में वो एकसिडन्ट नहीं था बलकि उनका फून हुआ था राजा के परिवार वालों ने फैसला कर लिया कि हम दोबारा इंडिया नहीं एंगे हमारे एरिया में खुसके हमें मरने की हिम्मत कैसे हुई हम हिंदूस्थानी हमारा खाना हिंदूस्थानी हमारे संसकार हिंदूस्थानी तेरा ब्लट कियों बदल गया प्लड़ी फूल हमारे देश का नाम बदनाम करताह yang क्रूपोचों लगिते देच है लगिते-ंद टेचा है rigपने वाहा है लगिते उव Acts 20 กर कर शाल लाँ है कि वनिते उंगी भाह मैंौडब है लगिते, लाँ कर दवाρεί के चौब है लूल Amen! लगिते, लड़ह एिते लव लग लग्नार लगास्के के लगी हुआ आजए इस लोत राओ जयाँ एग जयाँ एग आजए एग एग कि अपने के लोगों को रंगीन सपने दिखाते हो और लोगों को यहां पर लाने के बाद उसे जिस्म फरोशी का धंदा करवाते हो और जो लोग इंकार करते हो उन्हें मार कर रोड पर फैंक देते हो तुझ जैसे दरिंदों की वज़े से आज कई बेकुसूर लोग विदेशी जेलों में सड़ रहें ना अपने परिवार से मिल सकते हैं और ना ही हिंदुस्तान वापिस जा सकते हैं शाम होने से पहले पासपोर्ट इंडियान एंबेसी पहुंच जाने चाहिए पूरी इज़त के साथ इन्हें इंडिया वापिस भिजवाओ वरना याद रहें अपनी जान की परवा किये बना तुम्हारा ऐसे दरिंदे से लड़ना मुझे अच्छा लगा कीप इट आप अब चले क्या बात है सब कैसे हो और क्यों भई बुख्या कैसे हो तुम कितनी ताजा ताजा मजलिया सजा के रखिए हां वैसे कहते हैं कि दरिया हमेशा खजाना नहीं उगलता है उसके लिए जाल बिशाना पड़ता है इसने अपना काम समल के किया करो मौत तो एक दिन सभी को आनी है लेकिन आपके यहां आने का मकसद अरे तुम लोगों के खातेर पूरी दिल्ली मश्यत्रंज के बिशात बिशार के मैंने मिनिस्टर साब खुद मिलने आया है नमस्ते भाई साब नमस्ते सिर्फ आप लोगों की भलाई के लिए काम करते करते मैं आप लोगों की प्यार की वज़े से आज इस राज्जी का मिनिस्टर बन पाया हूँ आप लोग खुश्टों है ना अरे तुम लोग नहीं समझ पाओगे राजनीती का पार्ट पढ़ाते पढ़ाते तुम लोग बहुत वक्त लग जाएगा इसलिए कोड में जाकर तुमको कहना है कि जीतेंद्र का इस केस से कोई लेना देना नहीं है बस इतना साही काम कर दो उसके बाद कोई तक्लिव नही अगर वो लीग लिए आजाद हो जाता है तो इसमों तुम्हारा क्या जाता है इन जैसे धोखे बाजों के लिए तुने अपना थूप बर्बाद किया अरे ये लोग तो हमारे थूप के लाइक भी नहीं है यह केस किसी भी सूरत में वापस नहीं लिया जाएगा एए जाओ सब अपना काम करो इंपी को साथ में लाकर केस वापस लेने को कहता है खत्म कर दो अब जीतेंद्र तुम यहां क्यों आए मामला सुल जाता ही अब तुमने क्या कर दिया तुम्हें ने कहा था नो सेंटर से मिनिस्टर को बिलाओ मैं काम्प्रमाइज करवा दूँगा इसलिए एक चांस दिया यहां यही होने वाला है मैं पहले ही जानता था देखो कि अधिक्स में यह सब कौमन है मैं समझ सकता हूं सर लाशें समंदर में टूप जाएंगी कोई सबुत नहीं बचेगा गट कि मैंने सब को मार दिया कोई शेक नहीं लेकिन वो और दो और दो ज़िए चलाएंगा तुम लोगों ने गिफ्ट खरीदने का जो प्रोग्राम बनाया है उसका बिल देखके में उपर ही चला जाओ तुम्हारा दिल इस लड़की से जुड़ा हुआ है यह तुम्हारे घरवालों को बताना है इसलिए देशी मसाले में मिक्स करके उन लोगों के सामने पेश करना है मैं सिर्फ अपना फर्ज निभाऊंगा कोशिश करूँगा जितना मेरे हाथ में है आगे तुम जानो ये जाने और परिवार बाले देखो बेटा हम लोगों को उनका दिल जीतना है इसलिए गिफ्ट खरीदा तो बाई में भी तो उनका दिल जीत सकती थी ना अंकल जी अ आपको क्या इतना भी पता नहीं है foreign countries इंडिया से आगे हैं देखो बेटी नासा वालों ने रॉकेट भेजा शरूर लेकिन उसे बनाया अब्दुल कलाम ने ये दिमाग सिर्फ इंडिया वालों में है चैनरल नाने बढ़ाओ बेटी शुटी नगवास खरता रहता है गुरुजी से फिर बत्तमी दी कृष्णा तुम्हारा रियक्शन बहुत लेट आता है थोड़े पहले आ जाती तो हवा का रुख देखकर छत्री पकड़ना मैंने आप ही से सीखाए गुरुजी जो गुरु सीखाएगा वही चेला सीखेगा ओहो करेक्ट है वैसे इसे कितन भाषा तो सत्यानाश हो रही है तो इसे बचने के लिए मैं तुम्हारे कान में यह रूई के गोले ठूच देता हूं क्रिश्णा यह मुसीबत का पिटारा तुम्हारे गुरु कैसे बन गए जयला हुआ खोएला क्रिश्णा तुम तो बच गए लेकिन इसकी गालियों से ल हर दुम्हारे गजिते हैं यह रखोएला के बालियों से बर्षाया हुआ है आझा हैं चाहरे गब भाग कर कहां जाएगा साले तू जहां भी जाएगा मौत तेरा पीछा नहीं छोड़ेगी यह वाइज एक मेरा हिलागा है मेरी इजासत के बिना यहां परिंदा पर नहीं मार सकता मैं मौत का सुधागर हूँ क्या कर दिलित मेर कर दे्ज II कर दोपी कि स्युपाई परिंदे ठीडूाई कर दो हाब motor में एक मा चर भी iven आफ में एक मैं दास इसे नस्दीक किया हॉस्पिटल ले जाओ सेया तुम जा के गाड़ी में बैचाओ धड़े भिवें हॉस्पिटल ले खाने मिल्गाम जा ऑट का चैंए बाज लेखंए झम जाओ है ओन एबदू ठम ही जाए बसे घर double है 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 गाड़ी पीछे लेलो सटक के बीचो बीच मार रहे मुझे अपना पता दे ते ग़र में गुघ के मारता हूं यहाइ0 मेरे अंदर एक बुरी आदत है इसाद्र दिने वाले को जिंद्त और आखे दिखाने वाले को मौत देदा hij चाकू दिखा कर कान फटने जैसी आवाज में बात करने वाने को देख कर मेरा दिमाग सटक जाता है याद बेटा यादा तुम भासकर हो तुमने पहचान लिया बेटा, तुम्हारा यहाँ ठेहरना ठीक नहीं है यहाँ से चले जो, यहाँ मत रुको फिकर मत कीजिए, मुझे कुछ नहीं होगा यह बताईए आपके यहाँ सब कैसे है हमारे कृष्णा, राव, आनन, सब ठीक ठाक है न हाँ, हाँ, सब लोग ठीक ठाक है गुरु वाहर की रात को, रागो जी की बेटी की शादी है तुम वहाँ पर आओगे तो, उनको बहुत अच्छा लगेगा अच्छा उनकी बेटी की शादी है उनसे कहना के मैं जरूर आओँगा ठीक है बेटा, बेटा, काफे बक्स जाया हो गया टायर फट गया है, तुम बोलो तो रिप्यार करते है अच्छी बात है, ये गुरु जी कहा चले गया तुमने जो कर्तब दिखाया, उससे उड़कर वो यहाँ खेर पड़े क्रिश्न, ऐसा एक्स्ट्रा लगेज तुमें पसंद है क्या इसे यही पर भड़े रहने दो, वक्त आने पर उबर पहुच जाएगा बैचारे उम्रे दराजे, कहां सोएंगे कोई दूसरा ओप्शन बताओना श्यू पालिश क्या ये स्टेशन भेज दें क्या तुमारा कोई अपना होता तो तुम यहीं करती है चलो तीसरा ओप्शन बताओ मेरा चेला मेरे बारे में कितने ओप्शन सोच रहा है कहीं से छॉब लाकर इसके ठुक्रे ठुक्रे करके खुट्तों को खिला देते हैं अरे फिंगर प्रिंट से हम पर केस हो गया तो जाकर गलफ्स लेलो कोई सब्सक्राइब बचेगा यह आइडिया तो बहुत ही अच्छा है गुरु जी आप कब जागें बिल्कुल सही वक्त पर जागा वाट डिसकेशन इस गोइंग ओन यह में साब बिल्कुल वही कह रही थी जो आपके कानों ने सुना मैं सिर्फ सुनता ही नहीं कृष्णा उस पर अमल भी करता हूँ तो फिर आप यहीं लेटे रहने के लिए मेरी नाग तुड़वा कर चार कंधों पर उठाकर राम नाम सत्य है कहकर शम्शान ले जाने कह रादा है क्या तू भी वक्त के साथ रंग बदलता है बेटा गाड़ी तयार है ओके याद थैंक यू मासकर चलता हूँ ओके बाए ठीक है चलिए बेटा तुम इस शहर में आयो है इस बारे में बारपीट के बारे में रागो जी की बेटी की शादी के बारे में किसी से कुछ मत कहना क्यों? क्या पता कौन हमारा दोस्त है कौन दुश्मन बेटर है इन बातों को हम राजी रखे सर, कौन है वो? पूरी पुलिस फोर्स लगा दी है उसे ठूमने के लिए वो बचके ने निकल सकता जैसे हमारे शिकंजा में आएगा हम आपको सौब देंगे किसी ने पैसे जमान ही करवाए ट्रीट्मेंट जल्द ही शुरू करना होगा बीपी भी काफी लो है पैसे मिल जाएंगे मेरा बेटा सही सलामा थे इसलिए अब तक मेरा बीपी कंट्रोल में है वरना जानते हो क्या होता? अपनी गाड़ी में वो अकेला था वो मिल जाएगा हमें? सर्फ दो दिन में उसे एक से मेले का पे ठीका ना? उसे ढूंड रहे हैं सर्फ वो वाइस एक से बाहर नहीं निकलना चाहिए सर्फ देखते ही उडाद उसे सॉरी, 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 माप किर गे वो यह मेले इसी हॉस्पिटल में आड्मिट है सॉरी सॉरी इसी एक सेंगें हैं चुपके से कदम उठाने में हीं समझता है वह क्यों अ हमनें दृश्मसे बदला लेने के लिए केस को दबना हो आपके बिड़े ने पश्चाताप नियाख सुसाइट कर लिया है ऐसा केसमें दर्श करूगा अपैमी हें पश्चाताप मेरे घर में है हूं बताई उसे कब मारना है सर क्या डॉक्याट की हाथ से के बाद सिगनल की वारदात का वह फुटेज और हॉस्पिटल की वारदात का फुटेज दोनों मैच किये नो डाउट सर दोनों इक यादमी है आपने जो दिन बताया है पंचांग के अनुसार वो सर्वस्षेष्ट मूरत है हम ये विवा उसी दिन रखते हैं अच्छी बात है हां तो समधी जी आपको इतराज तो नहीं इतराज तो नहीं है लेकिन जैसे ही सोचता हूं कि मेरी बेटी दूर जा रही है तो मुझे तकलीफ होती है अगर आप इजासत दे तो मैं अपनी बेटी के साथ कुछ पल बिताना चाहता हूं ओहो इसमें इजास है कि यह सावाथ है कि अधिरे जाखिये कि यह क्या है जितेंद्र नए सियम को मुबारक बात देकर मेरे गले लगने के समय में इस तरह का हादसा हो गया तुम भेश में शामें हो यह क्या कह रहे हो मुझ पर शक कर रहे हो देखो मुझ पर ऐसा बेबनिया दिल्जाम मत लगाओ जी तेंद्र सर छोटू के कातिल का पता लग गया है सर एए अरे तू कला जा रहा है आप इतने टेंस्ट क्यों है यह शादी नहीं होगी बेटा क्रिष्णा ने जी तंद्र के लड़के को मारा है यह एक मामूली सी बात है क्रिष्णा ने उसे मौत के घाट उतार दिया है ऐसा नहीं हो सकता I know about him no arguments यह शादी नहीं हो सकती बेटी स्नेहा स्नेहा परत के लेड़ब ऊस्के इसकी लड़की की शादी में वो यहां आया था सर छोटे का खून होने से कुछ दिर पहले उसे यहीं देखा गया था कहां है वो कहां है वो कहां है वो कहां है वो यहां क्या हो रहा है यह लड़की कौन है कहां है वो बेटी यहां मत रुको कौन है वो वो मैं पहले प्रोपोस मैंने किया था अब हाफिकत यह है महूरत के टाइम पर पहुंचना है लड़की वाले पहुंचे के नहीं जरा पूछों हम् कर दो! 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 ुऺ से लो को नहो किप्स ओनो इस्ना प्ञेट अग्ड्स नाल कर दो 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 कर अब बस भी करो मक्सद पूरा हो गया अब जाकर सीम को मुभारगबाद दोर ये बात उनके सामने रख देना बकी बैस सवाल लोगा मेरी प्यास पुछी नहीं है कोई भी जिन्दा नहीं रहना चाहिए सब की लाश यहीं रोड पर पिछा दो मेरे छोट कमारने वाले के परिवार में कोई ना बचे इन सब की चिता एक साथ देखनी है मुझे है भगवार जुडेगा निके थर्मतर्कक्तम् तुर्णके बारू के परिवार कर देखने थे एक परिवार के सोंचे बार्णर्ष देखने के आड देखने के परिवार भिवार के लुए आप लोग घबरा क्यों रहे धरती भाड़ कर शेर निकलाया है अब हर एक के साथ हिंसाफ होगा है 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 पता है पहले वाले को तो हॉस्पिटल में और दूसरे वाले को हमारे सामने बे रहमी से मारने वाला तुमारे पिता का दुश्मन है वो किसी को नहीं छोड़ने वाला हा चिता को देखकर हम डरने वालों में से नहीं है वही डर कमजोरी के निशानी है उसकी फैमिली का खात्मा कैसे करता हूं देखो तुम क्या कर लोगे तुमसे कहीं ज्यादा बाहद्दुरों को वो मौत के घाट उतार चुका है मौत का सौधागर है वो तुम्हारे दादा जी को अपने बच्पन में ही मौत के घाट उतार चुका है उसका अस्ता कोई कुछ नी बिगाड़ पाया उसका एतिहास इतना खौफ ना कहे कि मैं तुम्हें क्या बता हूं राजनीती ने अपनी पावर बढ़ाने के लिए तुम्हारे पिता जी ने बहुत कोशिश की अपनी पूरी ताकत लगा कर वो अपने भाई को ML बनाना चाहते थे यह बात सच है कि मैं आपके सपोर्ट से यह मेले का सीट जीत पाया था लेकिन आपके भाई लोग इसका घलत फैदा उठा रहे हैं यह अच्छी बात नहीं है ना सर्थ इस बार अपनी कोशिश से मैं सिर्फ चाह टिकेट ही कंफर्म कर पाया और टिकेट नहीं मिल पाई अब अब आप सब चाहे पीजिए अब बश्च्पन से यही सुनता रहा हूं आप जैन प्रॉब्लम पिकट के लिए मेरे पिता जी ने करण रुपे खर्च किया है सब लोग मतलब की बाते करते हैं इस बार भी वही प्रॉब्लम आ गई है पापा लगता हमारा पैसा वेस्ट चाहेगा फसूल लूगा दुबारा फिर कोशिश करूँगा कि मैंने हार मानना नहीं सिखा है कि पता है मैं क्या करूंगा कि अपना मतलब निकानले के लिए तुम जैसे कमीने लोग हमारा इस्तेमाल करते हैं अब अगर दूसरी लाश नहीं देखना चाहते हो तो मेरा काम करो सार मैं मेलेज को समझाएंगे सर आपका कम पूरा करेंगे सर मैं भी पूरी कोशिश करूंगा इन ही जाने दो भाई देखते ये क्या कर सकते हैं कौन कितने पानी में है पता चल जाएगा मात का तांडव देखना है तो बताओ या मेरे भाई को जिताओ रुके रुके बेटा इनसान सुखी रोटी खाकर भी किसी तरह जी लेता है और ओकी भलाई करने वाला ही सच्चा इनसान कहलाता है अपने स्वार्थ के लिए कोई रंग बदल लेग वो गलत इंसान होता है याद रखना जो खुद तकलीफ जेलता है वही दूसरों की तकलीफ को समझ पाता है और यही कारण है कि ये सारे लोग मुझे अपना मानते हैं और मुझे यहां तक पहुँचाए हैं मैं यूही नह लोगों का हम दर्द बनाओं इन पर कोई जुल्म नहीं होना चाहिए बिटा हाँ जय काली माँ है लोगहुरा, जा फुझ decor P अचना नहीं थो की यहां थे Congressman कर दो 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 कर एए, कौन एबे तू? क्पश्पश्यों एए! क्वश्यों एए! एए! अब खुशी के धुन बजाओ कुर्ज कार्व जय खुशी खुशी के शिरिए मिल खुशी owु हुआँँँँँट के जया दाँ एक राँ खचर करा तरें हुट थो बढ़ हा हुटू खल युट हा कॉल एखुन जो ऀागर ग边 हम झानए अपार को आजए हम फजना है। एनीन ऊजाख ये प्संस तुड्अ टार हम और देख़ींぎ यूर मेर ले ले अ भॉप बहांओा… क्रणूफ। क्रणूफ इसन जूब क्या वहा लट इसे हमारी कस्टड़ी में दे दीजिए विसी को नहीं दोंगा कि यह चाहिए तसर रूकिया सब प्लीज सर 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 मेरी बासूंगे सर फ्लीज सर मुझे टच करता है वे प्लूट चूहों के आगे बजाना शेर के आगे नहीं समझता क्या है लोग तुस्से डरते हैं क्या हाँ डरते हैं मेरी बादशाही ताकत से हिम्मत है दे तु मेरा सामना करके दिखा एए बादशाहत तो तुझे रिश्वत देकर भीक में मिलिये वो तो तेरे ब्लेड में है प्लीनी ब्लडी फूर राजा माराजा पैदा हुए हमारे खांदान से और तुझ जैसे लोग हमारे यहां जूटे बरतंत होते थे तेरी जबान तेरे हद से चाता बढ़ती जा रही है मेरी सनक अगर हद से आगे पड़ गई ना तुझ में सनक कभी कबार होती है लेकिन मेर अंदर 24 सो घंटे रहती है तो अपनी रिमिट से एक इंच भी आगे बढ़ा तो यहीं कड़ जाएगा फिर मुझे कोई नहीं रोक पाएगा तेरी कीटड़ भवकी से में डरने वाला नहीं हूं भाई तू अकेला आया हो तो तो माफ कर देता बैतर ही इसी में है कि तू अक अब जाएं सब्सक्राइब आपके खिलाब सबूत निले है सर आपको हमारे साथ चलना ही होगा कि कमीने मेरे जिल से लोटते ही तेरी जिन्द की खत्म हो जाएगी तेरे गड़ा फाड़ने से में डर जाऊंगा है या करद भाई में मत रहे शूटर हूँ खोपड़ी खोलके रख दूगा तेरी डोंट चैलेंज में जाना भोग मार्ट कॉरत बाड़ास वो सब तो गुद्रत को भुधी में अपने समया तूरे चंपा को प्यार से तुष्टो को मार से हमेशा इंसाफी किया तूने तू है नेता सब ता कुगा है तू है रख्षर सब से जुगा है तू इश्वर का तू है परिश्टा इसमें रहिमत हो यह तुझे रोके का He's a legend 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 आप अच्छे रहेंगे तो सोसाइटी अच्छी रहेगी, पानून सही रहेगा तो सिस्टम सही रहेगा, मेरा तो एक ही उसूल है, नो बॉस, नो रूल आप अच्छी रहेगा, मेरा तो सिखाएगे, वो बुती में मिल जाएगे, इसके आगे कोई न ठिखाएगे, इसमें सिथा तभी नहीं जुखना, मुश्किल है इस ताब जुखना, इंसानियां से जोडे निश्ता, करू की नहीं कि तभ ये निखेगा, इसमें सिखाएगे, है इसमें सिखाएगे, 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 इसमें सिखाएग कि अगर। थे अग्याव कि अग्याव अरे किस्टर भाई आप कहां गायब हो गयते हैं प्रवी आपके बगार भी कितना उगास लगारा था अगली बार होगे जोड़के मत जाना भी आप उस बारे में हम बाद में बात करेंगे अभी तुम जाओ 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 काना ने प्रिश्णा दामाजी प्रिश्णा वहां क्यों गया हमने जो इस घर के नियम बनाये हैं क्या आप उससे वाकिप नहीं है प्रिश्णा इसी बग्याओ अभी कुछ भी हो ये शेर आप ही के खांदान का है अपने ही खून से इतनी नफरत क्यों कर रही है माजी मुझे अच्छी तरह पता है कि मैं क्या कर रही हूं मुझे सलामत दीजिए वो किस रहा पर चल रहा है पहले वो देखिए बंदूकों से खेलना इसके लिए आम बात है उसके पिता इस रंजिश में मारे गए लेकिन ये नहीं बदला जब तक ये पूरे परिवार की लाशे नहीं बिचा देगा तब तक इसे चैन नहीं पड़ेगा कोई जी है मरे इसे कोई फरक नहीं पड़ता इसके लिए ना हमारे परिवार में और ना ही हमारे दिल में कोई जगए है उसने कुछ नहीं खोया है खोया मैंने है हर पल डर लगता है कोई भी दुश्मन हमारे घर के दर्वाजे पर आकर दस्तक ना दे दे आज मैं सब के सामने एक जरूरी बात कहना चाहती हूँ अगर आज के बाद इसकी वचा से मेरे परिवार पर आच आई तो मैं अपनी जान दे दूँगी बड़े मालिक यह आपके अपने पड़े है अब दूआ को अब रागाव जी कि बोले मालिक आपने खाना खाया नहीं खाया मालिक देर हो गई है खाना खालीजे और मालिक आप हुम् अब बोल गया आज आपका जनम दिन है हापी बड़े मामा जी बागी सबी ने खाना खा लिया पता नहीं यह दिन दोबारा आएगा यह नहीं ऐसा क्यों क्या रहे हैं दो बार मौत आकर मुझे चू कर चली गई तीसरी बार पता नहीं अंजाम क्या होगा खुशियां कभी कायम नहीं रहती हैं माना की खुशन दो पल के लिए रहती हैं लेकिन उन्हीं दो पल में दो सदियों की जिन्दगी चीनी चाहिए ऐसा मेरा मानना है देखिये आज आपका जनम दिन है ऐसे उदास मंत रहें बेहपी मालिक मिनिस्टर साब आपसे मिलने आये हैं और एंपी साब भी आपसे मिलना चाहते हैं बुला लू उन्हें मैं वहाँ खुद जाओंगा लो वो आ गया मैं उन्हें लेकर आता हूँ आप अंदर जाए अंदर जाए ना चाहिए शुरू जाओ चलो जनता तो चिल्लाती रहेगी वो क्या है ना कि जनता अपनी खुशी का इजहार कुछ इसी तरह से चिल्ला चिल्ला के करती है वैसे आपसे बात करने के लिए दिल्ली से मिनिस्टर साब आये हैं अगर आपके साथ उनकी डील पकी हो गई तो समनो चांदी ही चांदी तुमारी पोस्ट क्या है एंपी एंपी की ड्यूटी क्या होती है जनता की सिवा तो फिर दल्ले क्यों बने हुए हो यह तो मार रहे हैं वो मारेंगे नहीं तो क्या करेंगे उनकी हरकतें यह ऐसी है कि मार खाने ही पड़ेगी सुना अब मुझसे कुछ कहना चाहते हैं क्या बात थी बताईए तुमने एंपी पे हाथ के उठाया उन्हें क्या आपने घर का नौकर समझ रखा है पिन पेंदे के लोटे पॉइंट बड़ा तुम्हारी मदद की जरुरत है हमें ना लूँगा न दूँगा नेक्स्ट मुझे ऐसा लगता है कि तुम नहीं जानते हो कि मैं कौन हो उतना वक्त नहीं है मेरे पास और तुम्हें जानना मेरे लिए जरूरी नहीं रिस्क उठाड़े से डरते हो क्या डरता हूँ और मैं बच्पन से ही अपना रास्ता खुद तै करता है हूँ एक बार मैं ट्रेन को रोकने के लिए उसके सामने दोड़ पड़ा ट्रेन तेजी से आ रही थी उसमें भारी भीड थी, दस इंच की दूरी पर आकर ट्रेन रुप गई, इसे तुम क्या कहोगे? रिस्क और क्या? यही हदसा में फिर से दोड़ा रहा है, एक बार तुम ट्रेन को रोकने के लिए उसके सामने दोड़ पड़े ट्रेन तेजी से आ रही थी, ट्रेन में भारी भीड थी, दस इंच की दूरी पर आकर वो रुप गई, इसे तुम क्या कहोगे? रिस्क कहोगा और क्या? जो ट्रेन तुमारे सामने ही वो कौने जानते हो? मैं हूँ अपनी तक्लीफ लेकर जो आता है, उसे मैं सीने से लगाता हूँ, अपने स्वार्थ लेकर आता हूँ, उसे मैं अपनी जूते की नोग पर रखता हूँ मेरी पावर क्या है ये जाने बिना तुम मुझसे ऐसी बाते कर रहे हो पावर, तेरा, तू तो बिना एड्रेस, बिना स्टेम का एक खाली लिफाफा है, और मैं तलवार की नोग पर राज करने वारा पावर हूँ, तू है लोटरी, मैं हूँ हिस्ट्री तुमारी हिस्ट्री मेरी हिस्ट्री के आगे दो कौड़ी की भी नहीं है, अगर मैंने एक स्विच भी दबा दिया ना, हवा के जोंके कितरा उड़ जाओगे अपने दिल की तसली के लिए जरा अपने उस फैन का स्विच आउन करके देख ले, तू मुझे गायब करने की बात कर रहा है, मेरा बाल तक नहीं हिलेगा, लेकिन अगर मैंने तहाड लगाई तो तेरा नामों निशान मिट जाएगा मुझ में इश्वर की दीवी शक्ती और लोगों का विश्वास है, जो मेरे लिए जान तक देने को तयार है, आजमा के देख, मेरे एक इशारे पर तेरे ही पाल तू, सड़क पर तेरा मजाग उडाएंगे, हिस्ट्री रिपीट होती रहेगी I'll take it as a challenge, उसी राज में जिस राज में मैं अभी हूँ, उसी कुरसी पर बैठ कर जिस कुरसी पर अभी बैठा हूँ, जितेंद्र को तुम्हारी जगा बिठा कर ही दम लोगा पूरी ताकत लगाते, असेम्बली के गेट तक नहीं पहुँच पाएगा तो बीपी का मरीज से जादा चिल्ला मत हाट फेल हो जाएगा, मेरा बीपी हाई होगा तो कुछ भी सलामत नहीं रहेगा इनकार कर रहे हैं? हाँ भाई साब जब पैदा करने मुले कोई तराज नहीं तो आप मना क्यों कर रहे हैं? आखिर आप ऐसे कैसे कर सकते हैं? ओ क्या है ना, उसके कोक में फिर से लड़की है, ऐसा डॉक्टर ने का है, इसलिए गिरवाना चाहता हूँ लड़की है तो इसमें गलत क्या है भाई साब? क्या मतलब है? पहले महनत करो, पैसे जुटाओ, फिर उसके शादी में सब लुटा दो इनका कहना भी गलत नहीं है, लड़की तो परायाधन होती है, और जब वो ससुरा जाती है, तो वाप कंगाल हो जाता है सुनिये जी, कोई भी फैसला लेने से पहले घर के बढ़ों से बात कर लेनी चाहिए बहन जी, अभी तक तो इस घर में हमें लड़कीयों की इस सूरत देखने को मिली है, वो फैसला लेंगी आगे चल कर हमारे खांदान का नाम रोशन काउन करेगा, अपने खांदान का नाम रोशन करने के लिए एक चीराग तो चाहिए न, जो भाई साब, मैं कुछ गलत कह रहा हूँ क्या, हाँ इस बारे में हम लोग कल बात करेंगे, भाई साब थोड़ा भार चलेंगे, लेकिन मेरी बात तो सुनी, यह फोर्म में आप इंवेस्ट करने वाले थो अभी तक किया नहीं वो हमारे घर की बच्ची के साथ ऐसा जोन कैसे कर सकते हैं? मैं उनसे बात करूँगी, चलो लेकिन मुझे लगता नहीं उनसे बात करकर कोई फायदा होगा है रो आजू, सामान अंदर लेकिया अरे, समहल के चलना, कहीं फिसल गे तो क्या होगा? तमस्य सासुमा, सबकी तबीयत तो ठीक है ना, सबका चेहरा इस तरह से उदास क्यों है? ओहो, आप लोग इस तरह से मुझे घूर करके को देख रहे हैं? बड़ी साली साब को देखो, वो भी नजर जुका कर खड़ी है अरे साडू साब, आप इस तरह से उदास रहेंगे तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा मेरे पापाजी ने ये कहा है कि जब तक मेरी बहु चार लड़कियां पैदा नहीं कर लेती है तब तक आ करके मुझे सूरत मर दिखाना नीचे उत्रों बेटा, वेरी गड़, जो बाहर जाके खिला, मेरी प्यारी बेटी है, मैं मार्केट जाके आता हूँ, आने में थोड़ी देर हो जाएगी, शाम को मिलता हूँ सबसे, तोफे लेकर आओंगा सब के लिए आप जैसा कह रहे थे, वैसा तो कुछ नहीं लगा, समझ नहीं आ रहा, ये बदलाव कैसे है, ठीक है, भगवान का शुक्र है, उसका दिल बदल गया, बच्ची की जान बच गई, इसी खुशी में मैं मंदिर में दिया चला के आती हूँ, ये हुआ कैसे, पामा जी अब कैस है, एक बार फिर से मुझे मामा कह के पुकारो, मामा जी, जाओ जाके खेलो बिटा, ओके मामा जी, तुमने मुझ पर हाथ क्यो उठाया, तुम कैसी हो, ठीक तो हो न बैन, तुम बात-बात पर इस तरह मुझे बार क्यों, तुझे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसे दिनों में रोना नहीं चाहिए, तेरा बड़ा भाई अभी सिंदा है, अपनी जान दे कर तेरी बेटी को बचाएगा, रागाव जी, जी मालिक, बैन की कोख में लड़की है, इसलिए ये लोग अबोर्शन करवाना चाहते हैं, ये बेवकुब भूल गया है, कि औरत नहीं इसे जनम दिया और औरत नहीं इसे बाप बनाए, इससे मुझे अतराज नहीं, तो आपको क्यों है? मुझे अतराज है, लेकिन वज़य क्या है? एक ननी सी जान का खून करनी की इजाज़त तुझे किसने थी? तो बाप है तो क् क्या रखा है, हमारी बेटी है, उसके साथ जो चाहे करेंगे, तुम कौनों बोलने वाले? लड़की को जनम से पहले ही मार देना, कौन सी बड़ी बात है? लड़की कल हम पर बोज बनेगी, तुम्हारा क्या जाएगा? गाओं की इज़त बचाने के लिए ऐसा किया तो वो घलत नहीं है, धर्म है ये धर्म, एक लड़की एक मा की कोक में पल रही है, उसे मारने वाले का सपोर्ट करना बिलकुल घलत बात है, इसे लिए पीटा इसे, आसू पोचने के लिए मा चाहिए, बच्चे पैदा करने के गुमने फिरने के लिए कल फ्रेंट चाहिए, लेकिन बारी जब बेटी की आती है, तो नहीं चाहिए, यो, यह तेरा हिमायती है ना, बुरे वक्त में ये साथ नहीं देगा, साथ देगी तेरी बेटी, ऐसा पाप करने के लिए इश्वर भी माफ नहीं करेगा तुझे, मैं लड़कियों को हवस का सामाना और घर की नौकरानी नहीं समगतना चाहिए उसे तो घर की देवी समगतना चाहिए बिनास्त्री के ये संसार नहीं चलता, बिनास्त्री के कोई जन नहीं ले सकता बिनास्त्री के जिंदगी नहीं चलती, बिनास्त्री के उधार नहीं होता बिनास्त्री के ये संसार नहीं चलता, बिनास्त्री के कोई जन नहीं ले सकता बिनास्त्री के जिन्दगी नहीं चलती, बिनास्त्री के उधार नहीं होता इसलिए किसी भी मर्द को औरत जात पर जुल्म नहीं करना चाहिए और अगर वो ऐसा करेगा तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं I will show him the hell क्या हुआ? बेल करवाने की सारी कोशिश नाकाम हो गई सबने हाथ उठा लिये अब जेल से बाहर आने का इंतिजाम आपको ही करना होगा MP ने भी मना कर दिया, वो भी पदल गया मुझे महरा बना कर वो खुद दिल्ली चला गया लो फिर तुमने क्या सोचा है? हमें बदला लेना है देखो भाई, कितना भी महगा हो चलेगा लेकिन चीज प्यारी होनी चाहिए ताकि पहन करिया खुबसूरत लगे बड़े दिनोबाद शॉपिंग बेन गली है ताकि बढ़े जाए ताकि बच्च पुद बड़े ताकि बड़े ताकि दूपिंग अगल, दर वासे सुलूट! गासे उiezात की AND वो यिशान की ढूनू हम है। आसे सुलू हाव पासे उलिए पुच... अज़े तिर्चान, मुरेशा ब सुरिणी आपने it will be भाकवान बचाले उसे कि का था बेल नहीं उपाएंगा पी तेद्मर का बेल हो गया है बाहर आ गया है वो एपी के एमपी को खबर कर दो कि घर आ गया हूँ सर्थ आपका बेल करवाने वाला अंदर है हमने इतने पैसे खर्च किये तो भी कुछ नहीं हुआ लेकिन उनकी एक आवाज रखाए कि मेरे घर पर आकर मेरा नमक खाकर तो उसकी तारीफ कर रहा है मेरी बेज़दी करने वाले को मैं इसी वक्त दुनिया से उठाव दूंगो है बाहर निकाल सर बेद रोगा प्या अंदर के ले जाए हुआ लेर चुआ अवाईगा रहा हाई मैं ने तेरे बाप को मारा तो कुछ नहीं कर पाया तेरे छोटे भाइको मारा तो कुछ नहीं कर पाया तेरे घर के अंगन तक आ गया कुछ नहीं कर पाया क्या बोलता है कुछ करने का दम है तुझ में अगर है तो सामना कर I'm waiting मेरे भाईयों को मारने के बाद तु सोच रहा है मुझे भी माड़ा लेगा तेरे नर्व जाने की सड़क तयार कर रहा हूँ तु आज नहीं बचेगा रुप जाए दिया डर बते हैं इसे तेरे सामने नहीं मानूगा जा यहां से तेरी बीवी ने तेरी जान बचा ली इज़त की जिन्दगी जीएगा तभी तु सर उठा कर जी पाएगा स्वार्थी बनके जीएगा तो जिल्लत ही पाएगा कितनी औरतों को विध्वा बनाया, कितनी लोगों को ठगा तुने, पूरे गाउं में देश्चत फेलाई, तुझ जसे को जीने का कोई हक नहीं है, अच्छ फिर भी तुझे आखरी माउका देता हूं शे घंटे का वक्त है तेरे पास, उसके अंदर इस गाउं को छोड़ दे वरना बचेगा नहीं तो Get out of my city Get out of my city Chote Malik Chote Malik यह सब क्या हो गया? आपके आखों में आशू क्यों है? चलिए, चलिए घर चलते हैं Krishna, तुम्हें डर नहीं लगा? जब भाई साथ में हो, तो किस बात का डर? दामाद जी, हमारे लंडन जाने का इंतिजाम करो Krishna की पढ़ाई वहीं होगी और यह वहीं रहेगा इस देश से और अपने बड़े बेटे से दूर चले जाएंगे मेरे लिए तुम लोगों की सुरक्षा सबसे एहम है वेंकर जी को फोन कर के कहो, कि सारे इंतिजाम करके रखें मा जी मुझे कहा गया कि आपको साड़ी पसंद है मुझे ना पसंद होते वेवे मैंने पहनी यहां खाने को कहा.. तो खाया भगवान की आग marijuana अपना माधा टेकने को कहा.. वो भी किया लेकिन आप उनसे दूर जाने के लिए मत करिये माजी, ये जुर्म मैं नहीं सह पाऊंगी, क्योंकि मैं उनसे प्यार करती हूँ. ये हो नहीं सकता, लेकिन क्यों? मैं अपनी मा की मौजुद्गी में ही शादी करूँगा, तुम्हारे अलावा मेरी जिन्दगी में कोई नहीं आएगी, और ना ही मैं तुम्हारे साथ कहीं दूर भाग कर शादी करूँगा, किसी को धोखा देकर, उनका दिल दुखा कर तुम मैं अपनाना चाहता हूं, कितनी भी मुश्किले आएं मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूगा, मेरे दिल को छूने वाले, ये सारी अलफाज आपके बेटे के हैं, उझे उनसे दूर मत कीजी माजी, रोक लो खुद को, उसके साथ शादी का मतलब है, मौत को गले लगाना लाचारों की रक्षा के लिए आपके यहाँ शेर पैदा हुआ है, फो उनका फर्स है, जो ऐसा फर्स निभाते हैं, लोगों के दिल में रहते हैं, और जो जुल्म सहते हैं, उससे बुस्तिल कहते हैं, कि याद कीजिए, रस्टाचार को मिटाने के लिए यहाँ पैदा और दुश्मनों पर हुकूमत करने वाला वो है एक डिक्टेटर लौ एन ओर्डर को सही दिशा दिखलाने वाला एक रूलर माजी देवता कोई भी अवतार ले सकते हैं आपकी छट के नीचे इंसाफ का एक देवता आया है उस भगवान को भी धर्टी पर हुनी वाला जुम तो दिखता ही होगा न उसी जुम को जड़ से मिटा कर खात्म करने के लिए मेरे पती ने इस धर्टी पर जन्म लिया है आप उस देवता को पहचान नहीं रही इस दियो उन्हें घर से बाहर रखा हुआ है ऐसा अन्याय आप कैसे कर सकती है आप घर की बड़ी है आप हिमत कैसे हार सकती है आपके इस गुरूर की वज़े से आज हो इस वक बाहर है दुनिया हम पर हस रही है उन पर इतना जुन करने के बावजूद हम पर कोई भी गश्टाता है तो वही पहुंचते है उनका बस शर दोस्त की बेटी हो मैं हार जोड़ती हो हमारी घर के समस्या से दूर रहो इसी में भलाई है रुकिये मैं बात करता हूं माजी विदेश में पली बड़ी लड़की के लिए हमारी घर में कोई जगह नहीं है तुम्हें यहां से चली जाओ चाली जाओ यहां से तुम यहां क्या कर लेगा है तुम यहां क्या कर लेगा है मैंने अपना जीवन साथी चुन लिया है वो इस दुनिया का सबसे अच्छा इंसान है गरवाले नहीं माने इसलिए घर छोड़ दिया अब आप ही बताएए मैंने सही किया न वैसे मुझे तुम्हें रोकने का कोई अधिकार नहीं फिर भी तुमने घरवालों का दिल जीता है उनसे घुल मिल गई है इसलिए यह ठीक नहीं है तो ठीक क्या है बताएए न देखि आपकी दीदी को कुछ हुआ तो जीजा जी है आपकी दादी को कुछ हुआ तो सब के सब हैं लेकिन आपका यहां ख्यार रखने वाला कोई नहीं है मुझे आपसे महांबत है इंकार मत कीजिएगा इस बारे में मैं कभी नहीं सोचते घर से निकलते वक्त पता नहीं होता कि लौटूंगा कि नहीं, यह बिना गैरंटी की लाइफ, क्या तुम्हें मन्जूर है? ग्यारंटी बॉरंटी देखने के लिए ये कोई बिजनिस डील नहीं है सिंदकी है मुझे आप पसंद है हर हालत में पसंद है आपकी बात है मुझे पसंद है आपके साथ बिताया हर बल मुझे पसंद है तुमने सिर्फ इस गाउं का ही बाला नहीं किया बल्कि इतनी सारी अनाद बच्चों को सहारा दिया है उन्हें दो बक्त की रोटी खिलाते हो बटके हुए को सही रास्ते पर लाते हो अट लिस्ट सिर्फ एक दिन के लिए अपनी पत्नी बनाकर मुझे अपने कदमों में जगे दे सकते हो प्लीज महाँ जाकर में भूल तो नहीं जाएगी आई आई जल्दी बटी जल्दी बटी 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 प्ली आँ वो तुझे ढूंड़ते हुए यहां जरूर आएगा का जोड़कर जाने के लिए उसने मुझे मजबूर किया था मेरी तब से संकी हुई है जब उसने मेरे काल पर तमाचा मारा था उसने मेरा खर तबाह कर दिया लोगों के सामने मेरी बेज़ती की उसे जिन्दा मैं ही छोड़ूंगा मैं खत्म कर डालूंगा मैं उस कमीने को उस कि शुक अड़ूूब05 झाल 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 उसे ललकार कर बड़ी गल्दी कर दी, देख तेरी सामने शेर खड़ा है, वही सजा देगा तुझे दो मिनिट तो मुझे हमाल झाल झाल दो मिनिट म सबस्ति थोग घंटल इंटा जब एक अगले हैं पुझ करने लिए अगले गलाए और मैं आ पिए। बस थोड़ी दिरवर हुँआ कि आ पिए। कि जरी जई दोगान I love you. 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 Shweta? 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 हुआ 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 है हुआ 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 है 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 श्वेता, आँखे खोलो श्वेता, देखो मैं तुमारे सामने हूँ, श्वेता, मेरी भाद सुरो श्वेता, आँखे खोलो ना, श्वेता, श्वेता, गाड़ी लियाओ, जल्दी सास्पनल जाना है, मुझे, मुझे घर ले चलो, मैं घर जाना चाहती हूँ, श्वेता, मैं तुमारे साचा तुमारे सामने ही, खोरिए खोलो श्वेता, श्वेता, मैं नारे से जाने हीובoth, झाल झाल मिल गई तेरे कलेजे को धंडाक हमारे परिवार के और कितने लोगों को शम्शान पहुचाएगा तू तेरा इस घर पर कोई हख नहीं और नहीं हमारी जिन्दगियों पर कोई हख है तूने जो रास्ता चुना है वो सिर्फ मौथ की ओर बढ़ता है इस पर चल कर कुछ हासिल नहीं होगा हर घर में खुशियों के दिये जलाए जाते हैं लेकिन हमारे घर में दिये के बदले जिता जलती है अब मैं अपने लोगों की लाशों का बोज नहीं उठा सकती लोगों का दुख मिटाते मिटाते तेरे पिताजी इस दुनिया से चले गए वो दर्द तो मैंने किसी तरह सह लिया लेकिन तुने जो ये तांडव शुरू किया उससे अपनों की लाशों का दर्द मैंने इसे अभाऊंगी तुने गुना किया है तो तुझे सजा भी जरूर मिलेगी तु इसी वक्त हम से दूर चला जा अगर आज के बाद तुने अपनी मन्हूस सूरत हमें दिखाई या हमसे कोई रिष्टा रखने की कोशिश भी की तो मेरा मरा हुआ मू देखेगा अब जा यहां से चला जा या जा या रहां कर दो कर दो कर दो यामा यामा चल्द खनॉ यामा कर दो बन्हाँ जो Hmmm घाँ बन्हाँ लाँ हम रिंग आप 2 झाल झाल वो जब से लौट कर आया है बहुत बड़ी मुसीबत बन गया है जब तक वो बाहर था हमारी पांचों उगलियां घी में थी अब बाजी उसकी तरफ हो गई है तुम्हें मैं इसलिए एक सलाह देता हूँ देखो तुम यहां रहोगे तो तुम्हारा जीना मुश्किल हो जाएगा वो पहले ही टीन कतल कर चुका है अगर मेरी पावर का सही इस्तिमाल किया होता तो उसे अच्छा साबक सिखाते हमेशा काम शांती से करना चाहिए तेरा बाप ये बात नहीं समझता है जोटे वाले को शांती से सुला देते तो उसका भाई भोचाल बनके नहीं आता उपर से तेरा बाप हमेशा मेरी कंदी पर रखके बंदूख चलाता है प्राक्टिकली जो कुछ भी तुम कह रहे वो बिल्कुल करेक्ट है कि जिसको मेन्हें बनाया उसका फायदा उठाना कोई गलत बात है मेरे सामने खड़ूकर बात करने के मतकिस्वें है भता रहे पास ये पावर है वो पावर है ऐसे पावर ये बोलना बहुत आसान है लेकिन तान करना मुश्किल कि किसके दिल में मेरे लिए क्या रखा हुआ है ये मेरी समझ में आ गया है मेरे बगार तुम कुछ बेसाबित नहीं कर सकते तुम सिर्फ खुदकुशी कर सकते हो जिते अंद्र यूअ आल्वेस पाफेक्ट तुम्हारी कुरसी पक्की समझो सियम तुम्हारा नाम अनौंस करने जा रहे है इस वक्त तुम क्या सोच रहे हो ये मैं जानता हूं तुम पर क्या बीद रही है ये भी जानता हूं तुम्हें अपने आप को सम्हालना ही होगा तुम्हारे दुश्मन ने मुझे बहुत बड़ में रहकर उनके बीच दरार डालनी है मतलब मेरे कंदे पर रखकर बंदुग चलाना चाहते हो कि सब्सक्राइब करो ग्राइंड पार्टी का इंतिजाम करो जो जितना मांगता है उसे उतना माल दो और जो इंकार करता है उसे दुनिया से विदा कर दो अब उनकी जान को कोई खत्रा नहीं है कुछ दिनों के बाद आप उन्हें घर ले जा सकते हैं इसे भगवान की लीला ही समझे मुझे माफ करती चेता दिवा मैंने जान बुझ कर दुश्मनों को दावत नहीं दी पौनी को कौन टार सकता है एक काम और बचाय जिसे पूरा करने के बाद आपके सामने कभी नहीं आऊंगा इनसाफ के लिए कफन बादने वाले तुम एक शेर हो तुमने जो कुछ भी किया हालात को देखते हूँ वो बिल्कुल गलत नहीं था तुम्हें अपने परिवार वालों के फिक्र थी तुम्हारे इस बात को मैं कभी समझ ही नहीं सकी कभी पहचान ही नहीं पाई तुम्हें खुद से दूर भेजा ये सोच करकि शांती से रहेंगे लेकिन तुम्हारे बगैर हम जी नहीं सकते ये बात आग समझ में आई है अपने लिए जीना कोई जीना नहीं है अपनों के लिए जो जीए सही माइने में वही जीना सही जीना है बिटा अपनी खुशी के लिए मैंने तुम्हें अपनी नजरों से दोर कर दिया था बेटा जिन्देके बर तुमा नात की तरह रहें इसके लिए मुझे माफ करें दादी मा नहीं दादी नहीं दादी क्यों अब मैं वह कैसे बताओं कि बोलो पर्टी खांगे यह क्या बात होई इतने कम समय में तुमने इतनी सारी पार्टियां बदल दी बाप प्रेबाब तुम तो बड़े तेज निकले राज नहीं दिये वक्त के हिसाब से पैंतरे बदलने पड़ते हैं यह सभी बात है अरे सुबाराओ जी आप भी तो कुछ बोलिये ना आप तो कुराने की लारी हैं आपने तो पार्टी बदलने में रेकॉर्ड बना लिया अरे यार वो जितंदर को टिकिट देने के लिए हम सब को पैसो से तॉल रहे हैं एक तरफ वो नोट की गड़ी दिखाते हैं दूसरी कीमत देकर खरीदा है उनका बहुर इंतजार नहीं होता है है लगता है शीर आ रहा है इसके साथ रहने में बहुत है देना आपको क्या चाहिए मुझे बिजनस करना है वर्षों से अपनी पार्टी के लिए दिन रात करके मैंने बहुत मेहनत की है बदले में उन्होंने मुझे क्या दिया उन्होंने मुझे धोखा दिया और सारे के सारे गिर्गित की तरह रंग बदल दिया और मुझसे कहा कि तुम और उसे मैंने अच्छी कीमत लेकर बेस दी ऐसी छोटी मोटी जमीनों पर लोग कबजा तो करते ही रहते हैं जनता की आपके बारे में क्या रहाई है? मेरे जैसा मेहनती और कोई है क्या? No one पूरी मेहनत से रेलवे में घपला किया कोई कुछ नहीं कर पाया मेरे गाउं में शॉपिंग मॉल बना के दिया गाउंवाले खुश हो गए इसलिए अब मैं जो भी कहता हूँ तो बेवकूफ जनता चुप चाप मान लेती है आपकी क्या रहा है? मैं आब और बढ़ा चढ़ा कर आपके सामने क्या कहूँ जनता हमें वोट देती है हमारा काम देखकर और जनता की इच्छा पूरी करना हमारा फर्ज है इस हिसाब से जो भी चलेगा वो कभी फेल नहीं होगा और मान लोगर गलती से कोई फेल हो भी गया तो वो घर में बैट कर भी जनता की सेवा कर सकता है इसी तरह मुझे भी कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती हमारे देश का हर नेता कैश या बोल बचन से नहीं बिकता है सर अपनी एरिया का सारा टेंडर में ही लेता हूँ एक 50CR ओकी कीजिए नेता जी काम खतम नहीं होने देंगे और उस रकम को अगर आपे TCR कर देंगे तो सब काम छोड़ कर ये उसी में लग जाएंगे क्लियर है सर, कुछ भी काम कराना हो तो पैसा बहुत जरूरी है वरना काम पूरा नहीं होते अपने पुराने पार्टी से बोर हो गया था इसलिए हवा पानी बदलने के लिए इधर आया जनता आपके बारे में क्या सोचती वो तो भेड़ बकरी है सर जी जब भी चुनाओ का वक्त आता है मैं 50 करोर लेप्टॉप के जरीए क्रिकेट मैच के दाउं में लगा देता हूँ और उसके बाद क्या होता है यह आप नहीं जानते हैं सर जो भी पैसा हम इस मैच के जुए में जीतते हैं उस पैसे से लोगों को विर्यानी खिलाते और दारू पिलाते वही लोग चुनाओ के समय मेरे लिए नारा लगाने का काम करते हैं इस तरह से मैं लोगों को अपनी मुठी में रखता हूँ सर। सर, हर कोटेशन के लिए मैं आपको एक सीर देने के लिए तयार हूँ सर। अब पुराने सिस्टम को उठा कर फेंक दीजिए, पुराने सिस्टम का यहां कोई काम नहीं है सर। आपके एरिया में जनता को बहुत प्रॉब्लम्स है, उनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा, इसलिए आप लोग पार्टी बदलना चाहते हो, या इमान किसी के पास नहीं है। सीनियर अगर हमारी मदद ना करे, तो आप ही बताए हम भला जनता की सेवा कैसे करेंगे। है, आज के स्वार्थी दोर में जनता जनता करके क्या बीन बजा रहे हैं, आप पापी, मैं कहां पर हूँ। एक थपड में तुम्हारी ये हालत है, सुचो अगर घोसा पड़ता तो क्या होता। आपने इसे क्यों मारा, आपको क्या हाग बनता है, हम यहां से वॉक आउट कर रहे हैं, अभी। उस वॉक आउट को नॉक आउट कर दिया, इसने। इदर आउ, इदर आउ, इदर आउ। तुमारी मा की उमर क्या है? 75 साल उन्हें किसी भी कीमत पर बेचोगे? मा को कोई बेचता है सर्थ पिर अपनी मा समान पाटी को क्यों बेच रहे हैं? कितनी महान हस्तियां इस कुर्सी पर बैठ कर चली गई। जीतिंद्र जैसा शैतान इस कुर्सी पर ना बैठ इसलिए तुम्हें यहां बुलवाया। तुम लोगों के दिल में जनता के लिए कितना प्यार है अब समझ में आया। जब अपनों की बात आती है तो इमान, धर्म, कर्म, फर्ज सब कुछ याद आता तुमको। जब मंत्री बन जाते हो, तो इमान गया, धर्म गया, कर्म गया, फर्ज गया, यहां तक की जनता की दूरदशा करते हो। सत्याचार को रोको। अपने एरिया में जाओ, एक-एक घर में जाओ और पूछो उसे क्या उनकी समस्या क्या है। वरना तुम लोगों की समस्या बढ़ जाएगी। बी केरफूल, बी केरफूल। उन्होंने कितनी सही बात कही है, हमारा फर्ज याद दिला दिया। चलो। बात कहारा इन्होंने भूपप्या दोन्होंने लोगों चलो। बात कहारा प्रावाई अजाल से घ्र गाट जालUD जाल्स भार लोगा जाजने लोगा है अजयोगा है अजयोगा है कि कि वे औ forearmाइर का थे को झाल। दो, वा खवनारी थालती है। फटे न कर गारे कर दो डिंद ए लुट रिंद ए लुट घंद लुट कुछ हुआ पो हुआ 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 आप आप लिए भरवान है भाई बहुत है वह घर हो हम आरे लिए भरवान है भाई आप बहुत आप बहुत आप भगवान का रूप है महान हस्तियां कह गई है समाज ही मंदिर है जनता उसका देवता मैं भी यही मानता हूं जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा मैं यूँ ही लड़ता रहूंगा असली नायक वो होता है जो हक के लिए लड़ता है वो इंसाफ की सेवा करता है ना की अपनी सेवा दर इस नो केंग इंदे डिमोक्रसी अउली पीपल आर दर रूलर निरणे भी आपको और विजेता भी आप ही यथो धर्मा तथो जया जहाँ पर धर्म है वहाँ अवश्य जीत है इस अविक्तरी आपके विक्तरी